हेलो गाइस, जोहार, नमस्कार, प्रणाम। तो मैं दिल्ली से श्रीनगर फ़्लाइट से पहुँच चुका हूँ। तो मैं आइए आप लोगों को बताने की कोशिश करूँगा कि फ़्लाइट में चढ़ने से पहले क्या-क्या करना पड़ता है, step by step आप लोगों को बताने की कोशिश करूँगा। तो चलते हैं airport की ओर। सबसे पहले यहाँ फ़्लाइट का टिकट और अपना आईडी, जो आधार कार्ड हो, वोटर कार्ड हो, वो चेकिंग होती है, तभी जाके अंदर किया जाता है। अंदर जाने के बाद में देखिए यहाँ पर बोर्डिंग पास लिया जाता है। यहाँ पर भी अपना आईडी दिखाना पड़ता है और यहाँ पर बोर्डिंग पास मिलता है। और यहाँ सामानों का लगेज होता है, जो सामान भारी है वो flight में चला जाता है और हैंड बैग अपने साथ में रहता है। तो मेरा flight है स्पाइसजेट का, तो मैं स्पाइसजेट का flight का बोर्डिंग पास ले रखा हूँ। ये देखिए बोर्डिंग पास है, ये इसको बोलते हैं बोर्डिंग पास। ये बोर्डिंग पास लगेज का ये ऊपर से सटा हुआ है, ये लगेज का है, ये बोर्डिंग पास है। और दिखाता हूँ मैं आपको उस साइड में, देखिए यहाँ पर मेरा नाम भी होगा, स्पाइसजेट का है। देखिए स्पाइसजेट, मेरा नाम पहले टाइटल होता है, उसके बाद में नाम। देखिए बैक रोशनर, मेरा नाम रोशनर बैक है, इसीलिए देखिए ये सीट नंबर है, सीट नंबर सिक्स डी, और ये आगे flight नंबर है S G eight four seven three, और ये डिपार्चर का टाइम है छः ए एम। और आगे देखिए ये एक सौ चालीस, एक सौ चालीस ये स्क्वाड नंबर है जो लास्ट में चेकिंग होता है, flight चढ़ने के समय इसको चेकिंग किया जाता है। यहाँ पर दो बार इधर भी है और इधर भी है। देखिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, यहाँ भी सीट नंबर सिक्स डी दे रखा है, तो उसी सीट में हमको बैठना है। तो दोस्तों आप लोगों ने देख लिया कि बोर्डिंग पास कैसे होता है, आप लोगों को मैं बता दिया क्या-क्या देखना ज़रूरी होता है। और हम लोग बोर्डिंग पास लेके हम लोग अंदर अभी चेकिंग के लिए जो हैंड बैग में रहता है उसको चेकिंग किया जाता है, जिसको हम लोग सिक्योरिटी चेकिंग कहते हैं, जिसमें बेल्ट से लेकर मोबाइल, पर्स, इलेक्ट्रॉनिक सामान जो भी है उसको सब वो प्लास्टिक वाला डब्बे में रखकर वो बेल्ट में स्कैनिंग के लिए डाल दिया जाता है।
और यहाँ पर
आदमियों का भी चेक किया जाता है, तभी अंदर जाने दिया जाता है। तो हम लोग का चेकिंग हो गया, हम लोग जा रहे हैं flight चढ़ने के लिए सीढ़ियों से, जहाँ पर हम लोग को flight चढ़ना है। तो चलिए हम लोग चढ़ चुके हैं अब सीढ़ी, और वहाँ पर flight चढ़ने के लिए लाइन लगा हुआ है। देखिए यहाँ पर भी बोर्डिंग पास को दिखाना पड़ता है और यहाँ लाइन लगा हुआ है। देखिए यहाँ बोर्डिंग पास का स्कैनिंग होता है, उसके बाद में अंदर घुसने दिया जाता है। ये देखिए एक एक कर के जा रहे हैं, बोर्डिंग पास अपना दिखा कर यहाँ एक लड़की स्कैनिंग कर रही है और हम लोगों का बोर्डिंग पास स्कैनिंग हो चुका है और हम लोग देखिए हम लोग जा रहे हैं flight चढ़ने के लिए, जहां पर हम लोगों का स्पाइस जेट flight लगी हुई है। देखिए अभी इस तरह से रास्ता बना हुआ रहता है flight में जाने के लिए, जहां flight का जो दरवाज़ा है इस रास्ते से सेट कर दिया जाता है। और बगल में देखिए स्पाइस जेट का flight लगा हुआ है, हम लोग का flight भी स्पाइस जेट ही है। तो हम लोग देखिए जा रहे हैं, एक आदमी देखिए आगे आगे जा रहा है और हम लोग देखिए दरवाज़ा के पास पहुंच गए हैं और दरवाजे के पास देखिए चढ़ गए हैं। ये आदमी चढ़ गया और यहाँ एयर होस्टेस है, देखिए एयर होस्टेस नमस्कार कर रही है और हम लोग flight के अंदर आ चुके हैं। देखिए flight का सीट देखिए कितना अच्छा है, दो दो साइड में है, दोनों साइड तीन तीन सीट लगा हुआ है। इसमें ए बी सी एक साइड में है और दूसरे साइड में डी ई एफ होता है। ए और एफ किनारे होता है, खिड़की साइड में होता है। और देखिए मैं अंदर का सीन आप लोगों को दिखा रहा हूँ। देखिए एयर होस्टेस आ रही है, इस तरह के होते हैं एयर होस्टेस, आप नहीं देखे होंगे तो दिखा देता हूँ, मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। तो अभी flight में पैसेंजर का आना बाकी है, अभी खाली खाली है। मैं पहले आ गया हूँ ताकि मैं वीडियो बना सकूँ। ये देखिए एक छोटा बच्चा अपना सीट में बैठने के लिए जा रहा है, मम्मी पापा के साथ में है। और मैं पीछे अपना सीट की तरफ जा रहा हूँ ताकि मैं पीछे से अच्छे से वीडियो बना सकूं, क्योंकि पैसेंजर लोग आते जाते हैं तो वीडियो बनाने के लिए जो है बनता नहीं है, इसीलिए मैं पीछे आ रखा हूं और पीछे से मैं आप लोगों को दिखा रहा हूं। ये देखिए सामान रखने के लिए यहाँ पर जगह बना दिया गया है और सामान को एडजस्ट कर रहे हैं। देखिए सब अपना अपना सामान ऊपर की ओर रख रहे हैं, अपना सीट के बगल में रखने के लिए बनाया गया है। और मैं बैठ गया हूँ पीछे और मेरा ये दोस्त लोग है दोनों, हम लोग तीनों एक ही साथ बैठ चुके हैं। और मैं इधर से दिखा रहा हूँ, ये देखिए एयर होस्टेस, देखिए कितना सुंदर सुंदर होती है एयर होस्टेस और ये सामानों को एडजस्ट कर दे रही है, सब कुछ काम कर देती है, खाना खिलाती है, नाश्ता कराती है, पानी पिलाती है, सब कुछ एयर होस्टेस काम करती है, कोई दिक्कत नहीं होती है। देखिए एडजस्ट कर रही है और इनका पहनावा देखिए कितना सुंदर रहता है। देखिए एयर होस्टेस, अगर किसी को एयर होस्टेस में नौकरी करना है तो ध्यान से पढ़िए, ताकि वो अपना एयर होस्टेस का जो बनना चाहते हैं वो अपना मंजिल पा सकें। ये देखिए उधर एयर होस्टेस जो है दो खड़ी हैं और आप बगल में जो बैठे हैं उसको बता रही है कि वहाँ खिड़की खुलने वाला खिड़की है, जो कुछ भी हो जाता है तो वहाँ पर कैसे खोलते हैं उस खिड़की को, दरवाज़ा से कैसे निकलते हैं, उसी को बता रही है। आपातकालीन खिड़कियाँ वहाँ पर लगी हुई है, जैसे ट्रेनों में आपातकालीन खिड़की रहती है उस तरह का खिड़की इसमें भी रहता है। इसीलिए वो बता रही है कि उसको कैसे खोलना है, कैसे निकालना है। देखिए सामान को सेट कर रही है। देखिए ये देखिए वो जो पुस्तक है उसको दिखा रही है कि आप लोगों को इस खिड़की को कैसे खोलना है, ताकि वो कुछ भी आपातकालीन घटना या कुछ भी दिक्कत हो जाए तो flight से बाहर निकलना है तो उससे वो पैसेंजर जहाँ वो बैठे हुए हैं वो निकल सके। दोनों साइड में लगा हुआ है, दाएँ और बाएँ। उसी को ये एयर होस्टेस जो है बढ़िया से समझा रही है कि इस दरवाजे को आपातकालीन होने पर किस तरह से बाहर निकाला जाता है और किस तरह से इसको खोलते हैं, उसी को ये समझा रही है। दोनों साइड में लगा हुआ है, बता रही है, दाएँ और बाएँ दोनों साइड में है। और देखिए अंदर का नज़ारा। और हम लोग अभी यहाँ से रनवे पे जान जाएंगे। तो देखिए अभी चेकिंग कर रही है, किसी का सीट टेढ़ा मेढ़ा नहीं होना चाहिए, पूरा सीधा के सीधा, थोड़ा सा भी इधर उधर नहीं होने देते हैं। तो चलिए हम लोग, ये देखिए flight यहाँ पर लगा हुआ है, एयर एशिया है, विस्तारा है, आगे इंडिगो है, बहुत सारे यहाँ पर। ये दिल्ली airport है। अभी हम लोग जा रहे हैं रनवे की ओर, जहाँ से हम लोग उड़ान भरेंगे। अब थोड़ी देर में हम लोग उड़ान भरने ही वाले हैं। अब सब कुछ काम हम लोग का हो गया। देखिए ये ये पंख जो है, ये पंख भी खुलता है, आप लोग नहीं जानते हैं तो बता दे रहा हूँ। ये देखिए दाहिना साइड जो पंख लगा हुआ है, ये पंख खुल रहा है। देखिए धीरे धीरे ये खुल रहा है। और अब हम लोग उड़ान भरने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। Flight जो है रनवे में आ चुकी है और ये अभी उड़ान भरने के लिए बिल्कुल तैयार है और ये जा रही है, धीरे धीरे जा रही है और धीरे धीरे रफ्तार भी पकड़ रही है। पकड़ने के बाद में ये उड़ जाएगी। आप लोगों को मैं दिखाऊंगा नज़ारा यहाँ का, कैसे उड़ती है flight. अभी रनवे पे ही दौड़ रही है, स्पीड पकड़ ली है, थोड़ी देर में उठ जाएगी ज़मीन से। ये देखिए कितना स्पीड पकड़ रही है, अभी उड़ी नहीं है, अभी स्पीड पकड़ रही है, अभी रनवे पर ही दौड़ रही है, इतना स्पीड दौड़ रही है। देखिए ये अभी उड़ी नहीं है, देखिए स्पीड पकड़ चुकी है, अभी अब उड़ान भरने ही वाली है। और मैं दिखाता हूँ, जब उड़ान भरेगी तो मैं आप लोगों को बता दूँगा। अभी रन ही पर दौड़ रही है, रनवे पर ही दौड़ रही है। और ये देखिए उड़ान भर गया, उठ गया, देखिए ऊपर हो गया, देखिए ऊपर चला गया। और ये देखिए ऊपर से नीचे का नज़ारा देखिए, गांव है कि बिल्कुल छोटा-छोटा घर दिखाई दे रहा है, रास्ते दिखाई दे रहे हैं, पेड़ पौधे बिल्कुल ही छोटा-छोटा दिखाई दे रहे हैं। देखिए दोस्तों, मैं आपको flight के ऊपर से दिखा रहा हूँ क्योंकि मैं खिड़की के साइड में बैठा हुआ हूँ, इसीलिए मैं खिड़की के ओर से मैं शूट कर रहा हूँ। ये देखिए अभी flight बहुत ऊपर भी नहीं गई है और ये कितने छोटे-छोटे घर और ये रास्ते कितने छोटे-छोटे दिखाई दे रहे हैं। देखिए ये गांव है, देखिए छोटा गांव है और ये रास्ता दिखाई दे रहे हैं। ये पंख है, देखिए ये flight का पंख है और मैं पंख की ओर ही बैठा हुआ हूँ, पंख के पीछे बैठा हुआ हूँ। और देखिए मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को, देखिए flight से ऊपर से, बहुत ऊपर से ये किस तरह का नज़ारा दिखता है नीचे का। देखिए गांव है, छोटा-छोटा मकान दिखाई दे रहा है। और मैं देखिए अभी बहुत ऊपर आ चुका हूँ, बहुत flight ऊपर, जो बादलों से भी ऊपर है। अब हम लोग बर्फीली पहाड़ी पहुंच चुके हैं और देखिए ये पहाड़ पूरा बर्फ़ों से ढकी हुई है और इसी पहाड़ी के ऊपर से flight जाती है। एकदम बिल्कुल flight पहाड़ों से नज़दीक होके गुजरती है। यहाँ पर देखिए पूरा सफ़ेद सफ़ेद दिखाई दे रहे हैं बर्फीले पहाड़। आप लोग नहीं देखे होंगे तो मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। ये बर्फीले पहाड़ है और बर्फ़ से पूरा ढका हुआ है। आप लोग सुने होंगे जम्मू कश्मीर का बर्फीली पहाड़ी कैसे होता है, तो मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। इस तरह का है, देखिए मैं अपना मोबाइल से फ़ोटो खींच के मैं आप, आपको दिखा रहा हूँ। यह है बर्फीली पहाड़ी। इस जम्मू कश्मीर का जो पहाड़ी होता है बहुत ऊंचा ऊंचा होता है और ये बर्फ़ से ढका रहता है। तो देखिए मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। अब हम लोग पहुँचने ही वाले हैं, ज़्यादा देर नहीं है। ये देखिए कितना सुंदर दिखाई दे रहा है, सफ़ेद सफ़ेद, देखने में बहुत अच्छा दिखाई देता है। आप लोग भी कभी आइएगा तो देखिएगा कितना सुंदर है। ये देखिए ये सब पूरा बर्फ़ है और ये बहुत मोटी मोटी बर्फ़ यहाँ पर जमी रहती है, सालों भर बर्फ़ रहती है इस सब पहाड़ी में। और पहाड़ी पार कर चुके हैं और हम लोग देखिए अभी पहुँचने वाले हैं। और यहाँ पहुँचने के बाद में वीडियो शूटिंग करना मना है, इसीलिए हम आगे हम दिखा नहीं सकेंगे, इसीलिए आज के लिए इतना ही। अंत में सबको जोहार, प्रणाम, नमस्कार, बाय।